हेलो फ्रेंड्स, मैं Shristi Shrivastava target with Alok online institute में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं आपको होम साइंस पढ़ाऊँगी। होम साइंस में आपको TGT PGT का सिलेबस सबसे पहले दिखाते हैं, आहार एवं पोषण विज्ञान। आहार एवं पोषण विज्ञान में आपको क्या पढ़ना है? इसमें आपको कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, मिनरल्स ये सारी चीजें पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद है आपका गृह प्रबंध। गृह प्रबंध यानी कि होम मैनेजमेंट। होम मैनेजमेंट में आपको क्या पढ़ना है कि आप अपने घर का प्रबंधन किस प्रकार से कर सकती हैं, ठीक है। जैसे आप के आपको एक कमरा मिलता है, उसको आप कैसे डेकोरेट करेंगी, ठीक है, आप उसको कितना अच्छा सजा सकती हैं, इसके बारे में आपको पढ़ना है। तो इसमें आपको प्लानिंग पढ़नी है, ऑर्गेनाइजेशन पढ़ना है, कंट्रोलिंग पढ़नी है और इवैल्यूएशन पढ़ना है। और इसके बाद आपका आता है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य में आपको क्या पढ़ना है? स्वास्थ्य में आपको वायु से संबंधित रोग, जल से संबंधित रोग और आप अपना स्वास्थ्य कितना बेहतर रख सकती हैं, किस प्रकार का खान पान आपको रखना चाहिए, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे पढ़नी है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है बाल विकास। बाल विकास, शिशु विकास, मानव विकास, इन सभी के अंतर्गत हम लोग क्या-क्या पढ़ते हैं? इन सब के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं वृद्धि, ठीक है, वृद्धि, विकास। आपके TGT में क्वेश्चन पूछा गया था कि वृद्धि क्या होती है, गुणात्मक होती है कि मात्रात्मक होती है, विकास क्या होता है, विकास की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं, इसके साथ ही विकास के सिद्धांत क्या-क्या हैं, ये भी आपका पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वस्त्र विज्ञान। वस्त्र विज्ञान में आपको क्या पढ़ना है, तो वस्त्र विज्ञान में आपको पढ़ना है कि वस्त्र कैसे बनाया जाता है, जिसमें आप लोग पढ़ेंगे फाइबर क्या होता है, यार्न क्या होता है, इसके अलावा आप लोग पढ़ेंगे फैब्रिक क्या है, उसके कितने टाइप्स हैं, कलर क्या होता है, आप अपने वस्त्रों को कैसे रंग सकते हैं, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे पढ़नी है। नेक्स्ट है हमारा प्रसार शिक्षा, ठीक है। प्रसार शिक्षा, प्रसार शिक्षा किसकी शिक्षा होती है? ये ग्रामीणों की शिक्षा होती है। तो यहाँ पे आपको जो वर्तमान में सरकार द्वारा चलाई जाने वाली योजनाएं हैं, ये भी इसके अंतर्गत आपको पढ़ना है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आपको अपने PGT के सिलेबस में क्या पढ़ना है। PGT के सिलेबस में आपको पढ़ना है सबसे पहले शरीर क्रिया विज्ञान, और मैं आपको बता दूं कि यहाँ से 50% क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो शरीर क्रिया विज्ञान में आपको क्या पढ़ना है, कोशिका पढ़नी है, पाचन तंत्र पढ़ना है, रक्त से संबंधित क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं, साथ ही अस्थियों से संबंधित क्वेश्चन आपके यहाँ पे पूछे जाते हैं। अब एक चीज आप लोग देख रहे होंगे कि गृह प्रबंध, ठीक है, गृह प्रबंध आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा और यहाँ भी देखने को मिलेगा। तो ये चीजें आपको आपकी सिमिलर है, तो ये आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर स्वास्थ्य भी आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे यहाँ पे भी आपको दिखाई दे रहा है और यहाँ पर भी आपको दिखाई दे रहा है। तो इसे भी आपको पढ़ना है, बस यहाँ पे आपको सरफेस एरिया में पढ़ना है और यहाँ आपको डीपली पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आपका बाल विकास और शिशु विकास, अभी मैंने आपको बताया शिशु विकास में आपको क्या पढ़ना है। शिशु विकास में आपको शिशु से संबंधित क्रियाएं, शैशवावस्था तक की आपको क्रियाएं पढ़नी है और बाल विकास में आपको बालक की विकास की कितनी अवस्थाएं होती हैं, ये चीजें पढ़नी है। इसके बाद है आपका वस्त्र एवं परिधान और वस्त्र विज्ञान। विज्ञान साइंटिफिक हो जाता है आपका जब वस्त्र विज्ञान की हम बात करते हैं। इसमें आपका रेशा क्या है, रेशे की कौन-कौन सी स्टेजेस है, ठीक है, और वो कैसा दिखाई देता है, ये सारी चीजें यहाँ पे पूछी जाती हैं। लेकिन जब हम परिधान की बात करते हैं, परिधान की बात करते हैं तो हम लोग परंपरागत वस्त्र में आते हैं। यहाँ पे हमको ये नहीं कि यहाँ पे आप जो है साइंटिफिक नहीं पढ़ेंगे, लेकिन आपको परिधान की जब हम बात करेंगे तो हम परंपरागत वस्त्र, जैसे कि आपके हमारे उत्तर प्रदेश का परंपरागत वस्त्र कौन सा है, तो जैसे साड़ी है, कहाँ की साड़ी, बनारस की साड़ी। उसमें आप लोग जानते हैं पहले के टाइम पे सोने और चांदी के तारों से कढ़ाइयां की जाती थी, ठीक है। इसी प्रकार हमारा गुजरात का पटोला है, तो ये सब फेमस है, बांधनी है, ठीक है। वस्त्र एवं परिधान में ये आपको पढ़ना है। नेक्स्ट है हमारा प्रसार शिक्षा। तो प्रसार शिक्षा से यहाँ भी क्वेश्चन आते हैं, यहाँ भी क्वेश्चन आते हैं। तो ये आप लोग एक बार सिलेबस सब लोग नोट डाउन कर लीजिएगा और इसका चाहे तो शीट निकाल लीजिएगा, ये बहुत ही जरूरी है, क्योंकि आप सभी जानते हैं जब तक हमें ये नहीं पता हो कि पढ़ना क्या है तो आप कुछ भी नहीं पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में चीजें जो हैं वो आपके सिलेबस से ही पूछी जाती हैं। आपको अपना सिलेबस पता होगा तभी आप एक सही दिशा में अध्ययन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप देखते हैं कि हम सबसे पहले यहाँ पे वस्त्र विज्ञान की बात करते हैं और टेक्सटाइल का मतलब क्या होता है। टेक्सटाइल का मतलब होता है वस्त्र, ठीक है। क्या होता है? वस्त्र। और आप सभी को पता होगा जो टेक्सटाइल हमारा शब्द है ये किससे बना है, ये हमारे लैटिन के टेक्सटियर शब्द से बना हुआ है, ठीक है। कौन से शब्द से बना हुआ है? लैटिन के टेक्सटियर शब्द से बना हुआ है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है टू वुवन। क्या अर्थ होता है इसका? टू वुवन, यानी कि बुना हुआ, ठीक है, बुना हुआ। अगर हम प्राचीन काल की बात करें तो आदिमानव जो हुआ करते थे वो क्या पहनते थे? वो पेड़ पत्तियों, छालों, इन सबको अपने शरीर पर लपेटते थे, ठीक है। तो उन प्राचीन काल में हम लोग पेड़ पत्तियों की छालों को लपेटते थे। तो इतिहास की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, क्यों लपेटते थे ये जानना बहुत जरूरी है, ठीक। क्यों लपेटते थे? सुरक्षा की भावना की उनके अंतर्गत आ गई थी, सुरक्षा की भावना उनके मन में थी कि हमें अपनी सुरक्षा करनी है। किससे सुरक्षा करनी है? मौसम से सुरक्षा करनी है। किससे सुरक्षा करनी है? मौसम से सुरक्षा करनी है।
कौन कौन से मौसम से भाई? तो हम आपको बता दें, ग्रीष्म, गर्मियों के मौसम में आप वस्त्रों को पहनते हैं, ठीक है? गर्मियों के अलावा ठंडे, जब बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती है तो ठंड से बचाने के लिए हम अपने आप को वस्त्रों में लपेटते हैं ना। बारिश, ठीक है? वर्षा ऋतु वर्षा ऋतु में भी हम रेनकोट वगैरह पहनते थे तो प्राचीन काल में तो ये सारी चीज़ें होती नहीं थी। तो आदि मानव पेड़, पत्तियों, छालों, इन सभी से वस्त्र बना करके, वस्त्र जैसा बना करके उनको लपेट लिया करते थे, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा जानवरों। जानवरों से स्वयं की रक्षा के लिए, जानवरों से सुरक्षा के लिए वो क्या करते थे, वस्त्र को पहनते थे। जानवरों को मार करके उन्हें खा जाया करते थे और जो उनकी खाल हुआ करती थी उन्हें खुद के ऊपर लपेट लिया करते थे, ठीक है? तो क्योंकि जानवरों के खालों से हमको गर्मी प्रदान होती तो ठंड के मौसम में ये बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है? नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे कि इतिहास के बाद हमारी पाँच अवस्थाएँ होती हैं वस्त्र विज्ञान में। अगर आप शुरुआत के दौर में जाएँ तो इसकी पाँच अवस्थाएँ हैं। कौन कौन सी? पहली अवस्था है आपकी नग्न अवस्था, ठीक है? दूसरी अवस्था है शिकार की अवस्था, तीसरी अवस्था है कृषि की अवस्था, चौथी है आपकी सामाजिक अवस्था, पांचवी है आधुनिक अवस्था, ठीक है? अब नग्न अवस्था क्या होती है और नग्न अवस्था क्यों आई, ठीक है? तो प्राचीन काल में आदि मानव अपनी सुरक्षा के लिए नग्न अवस्था से इसमें क्या किया उन्होंने, इसमें वो पेड़, पत्ती, इनसे खुद को ढकना प्रारंभ किए। जैसे मैंने आपको बताया था उनके अंदर सुरक्षा की भावना आई थी, तो इसी सुरक्षा की भावना से उन्होंने खुद को पेड़ पत्तियों से ढकना प्रारंभ कर दिया। नग्न अवस्था ये आपकी कौन सी स्टेज थी? ये आपकी पहली स्टेज थी, ठीक है? अगर हम सेकंड स्टेज की बात करें तो ये कौन सी स्टेज है? ये आपकी शिकार की अवस्था है। इसमें क्या, इसमें क्या आया? तो इसमें जो है, जो आदिमानव थे उन्होंने जानवरों को मार करके उनकी खाल का इस्तेमाल किया, ठीक है? जानवरों की खाल का इस्तेमाल किया, जानवरों की खाल का इस्तेमाल किया किस लिए? स्वयं की सुरक्षा के लिए, ठीक है? थर्ड स्टेज जो हमारी आई उसे कहते हैं हम कृषि की अवस्था। यहाँ पर बहुत से रेशे हम जानने को मिला, जैसे कि आपका कपास का रेशा है, लिनन का रेशा है, जूट का रेशा है। तो इन सभी से मानव क्या करने लगा, इन सभी से वो वस्त्र बनाने लगा, ठीक? तो यहाँ पे कपास, लिनन, जूट और भी बहुत प्रकार के प्राकृतिक रेशे हुए जिनसे मानव क्या करने लगा, जिनसे मानव वस्त्र बनाने लगा। अच्छा, ये प्रेरणा उसके अंदर कहाँ से आई? तो ये जो प्रेरणा थी वो किसको देखकर आई? वो चिड़ियों के घोंसलों को देखकर आई थी। जैसे चिड़िया अपने घोंसले का निर्माण करती है, एक एक दाने को ऐसे तिनके को जोड़ जोड़ कर वो अपना घर बनाती है, ठीक उसी प्रकार से मानव ने क्या किया, मानव ने कपास, लिनन, जूट इन सभी रेशों को जब वो देखा तो उन्हें उसे लगा कि इसे गूंथ करके कुछ बनाया जा सकता है, तो उसने उन रेशों को गूंथा और गूंथ करके वस्त्रों का निर्माण कर दिया और फिर उसे ही पहनने लगे। ठीक है, नेक्स्ट हमारी जो अवस्था है, चौथी अवस्था जिसे हम कहते हैं, वो है सामाजिक अवस्था। आपको पता है कि हमारे यहाँ वर्ण व्यवस्था चलती थी, तो वर्ण व्यवस्था में कितने अवस्थाएँ होती थी? तो पहली जो आपकी थी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इन चार वर्णों में हमारा समाज बटा हुआ था। तो ब्राह्मण जो कपड़ा पहनता था, ब्राह्मण जो वस्त्र पहनता था, क्या वो शूद्र पहनता था? नहीं। इसलिए इन सामाजिक अवस्थाओं को देख करके वस्त्रों का निर्माण होने लगा। जो एक राजा वस्त्र पहनता था वो वहां का कर्मचारी वस्त्र नहीं पहनता था। तो वर्ण व्यवस्था के हिसाब से, राजा लोगों के हिसाब से यहाँ पे वस्त्र आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारी अवस्था है जिसे हम अंतिम अवस्था कह सकते हैं, आधुनिक अवस्था कह सकते हैं, जो कि वर्तमान में चल रही है, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मानवों ने संश्लेषित रेशों का आविष्कार किया। कौन से रेशे का? संश्लेषित। ठीक है, संश्लेषित रेशे को हम लोग सिंथेटिक फाइबर बोलते हैं। ठीक है, संश्लेषित रेशा, सिंथेटिक फाइबर। इसमें आपके कौन-कौन से फाइबर आते हैं? तो आप बताएंगे कि इसके अंतर्गत हम लोग रेयॉन पढ़ते हैं। ठीक है, रेयॉन के अलावा इसके अंतर्गत हम लोग और क्या पढ़ते हैं? नायलॉन पढ़ते हैं। और जितने भी रेशे जो कि रसायन को मिला करके मानव द्वारा निर्मित किए गए हैं वो आप कहाँ पढ़ेंगे? आधुनिक अवस्था में पढ़ेंगे। ठीक है, तो एक बार फिर से देख लीजिए कि आपके वस्त्र विज्ञान की टोटल कितनी अवस्थाएं हुई थी? पांच अवस्थाएं। कौन कौन सी? नग्न अवस्था। नग्न अवस्था में क्या हुआ कि सुरक्षा की भावना आई मानव के अंदर और उसने अपने आप को पेड़ पत्तियों की छालों से ढकना शुरू कर दिया। फिर जो आपकी सेकंड स्टेज आई वो है शिकार की अवस्था। इसमें मानव ने क्या किया, इसमें वो जानवरों का शिकार करने लगे और जानवरों की खाल से खुद को ढकने लगे। ठीक है, तीसरी अवस्था जो थी वो थी आपकी कृषि की अवस्था, जिसमें मानव कृषि करने लगा था, जिसमें आपके कपास के रेशे, लिनन के रेशे, जूट के रेशे, इन सभी रेशों को गूंथ करके, ठीक है, वो अपने वस्त्र बनाने लगा और उन्हें पहनने लगा। चौथी अवस्था है हमारी सामाजिक अवस्था, जिसमें आपके समाज के वर्ग के हिसाब से लोग वस्त्र धारण करते थे। पांचवी अवस्था जो हमारी है वो है आपकी आधुनिक अवस्था, जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम संश्लेषित रेशों का प्रयोग करते हैं। संश्लेषित रेशे कौन से होते हैं? ऐसे रेशे जो कि मानव द्वारा निर्मित किए जाते हैं, वो रेशे आपके कौन से कहलाते हैं? वो आपके संश्लेषित रेशे कहलाते हैं। इसमें आप लोग रेयॉन को पढ़ेंगे, नायलॉन को पढ़ेंगे, एक्रिलिक पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारे फाइबर आपके संश्लेषित रेशे के अंतर्गत आते हैं। अब हम लोग देखेंगे वस्त्र के मूल सिद्धांत कौन-कौन से हैं। तो हम लोग वस्त्र के मूल सिद्धांत की बात करें तो पहला जो सिद्धांत है, पहली जो थ्योरी है वो कौन सी है? वो है आपकी लज्जाशील थ्योरी, ठीक है, मॉडेस्टी थ्योरी इसको बोलते हैं, लज्जाशील सिद्धांत, कि इसमें मानव को क्या महसूस हुआ, उसे शर्म महसूस हुई, इसलिए वो अपने आप को क्या किया, ढकना शुरू कर दिया, ठीक है। तो मॉडेस्टी थ्योरी के अंतर्गत आप लोग क्या देखेंगे कि इसमें मानव ने खुद को ऊपर से लेके नीचे तक ढकना शुरू किया, क्योंकि उसे क्या महसूस हुई, लज्जा महसूस हुई, शर्म महसूस हुई। अलज्जाशील थ्योरी, ठीक है, इमोडेस्टी थ्योरी की बात करें तो इमोडेस्टी थ्योरी क्या होती है, इसके अंतर्गत आप लोग देखेंगे कि मानव ने अपने आप को खुला करना शुरू किया, मतलब वो कपड़े तो पहनते थे लेकिन फैशन वाले कपड़े पहनते थे, किसी में हाथ की बाजू नहीं होती थी, किसी में पैर की एक बाजू नहीं, पैर में पहनने वाला पैंट को आधा काट दिया जाता था। इस तरह शॉर्ट्स वगैरह जो आएँगे वो किसमें आते हैं आपके अलज्जाशील थ्योरी, ठीक है। फिर तीसरी जो है वो आपका सिद्धांत, तीसरा सिद्धांत है सुरक्षा का, स्वयं की सुरक्षा। जैसे आपको मैंने शुरू में भी बताया था, मानव ने मौसम से और जानवरों से खुद की सुरक्षा करना प्रारंभ किया, तो सुरक्षा की भावना आपकी यहाँ पे फिर से आ जाएगी, किससे, मौसम से, जानवरों से, लोगों से, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी सजावट, ठीक है, डेकोरेटिव थ्योरी। डेकोरेटिव थ्योरी आपकी इंपॉर्टेंट है। वर्तमान समय में आप लोग देख रहे हैं कि खुद को टैटू बना करके हाथ में, आपके गले के ऊपर, कमर पर, पैरों में, पूरे शरीर में टैटू बना करके खुद को सजाते हैं। इसके अलावा हम लोग मेहंदी लगाते हैं, उससे खुद को सजाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम लोग कहाँ देखने को मिलेगा, ये सब कुछ आपको सजावट में मिलेगा, सजावट के सिद्धांत में, ठीक। तो ये था आपका वस्त्र के मूल सिद्धांत, जिसमें आपको चार स्टेजेस देखने को मिलेगा। पहला है आपका लज्जाशील सिद्धांत, दूसरा है अलज्जाशील सिद्धांत, तीसरा है सुरक्षा, चौथा है सजावट। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि आपका फाइबर क्या होता है, ठीक है। फाइबर आप लोगों को पता है फाइबर क्या है, फाइबर है रेशा, ठीक है। क्या है फाइबर? फाइबर है रेशा। यार्न क्या होता है? यार्न होता है धागा। और आपका फैब्रिक क्या है? तो फैब्रिक है आपका वस्त्र।
अब सबसे पहले ये जानते हैं कि भाई फाइबर क्या होता है, धागा क्या होता है, वस्त्र क्या होता है। तो अगर आप कभी कोई कपड़ा आपको दिखाई दे, मिले तो उसको थोड़ा सा काटिए और उसमें देखिए तो छोटे-छोटे आपको रेसे दिखाई देंगे, धागे दिखाई देंगे और उन धागों को जब आप खोलेंगे तो उसमें आपको कई सारे रेसे दिखाई देंगे, ठीक है। आप कोई एक धागा लीजिए और उस धागे को खोलिए तो उसमें कई रेसे आपको दिखाई देते हैं, वही आपका क्या कहलाता है, रेशा। तो ये समझ में आया आपको कि रेशा क्या है। रेशा आपके वस्त्र की सबसे सूक्ष्मतम इकाई है, ठीक है। क्या है रेशा? रेशा आपके वस्त्र की सबसे सूक्ष्मतम इकाई, सबसे सूक्ष्मतम इकाई है। अब धागा क्या होता है? तो धागा सबसे पहले कैसे बनता है? अभी मैंने आप, आपको बताया कि जब आप धागे को खोलेंगे तो कई सारे रेशे दिखाई देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि रेशे से ही किसका निर्माण होता है? तो आप बताएँगे भाई रेशे से ही धागे का निर्माण होता है। पर कैसे होता है रेशे से धागे का निर्माण? तो यहाँ पे कई सारी प्रक्रियाएँ की जाती हैं, जिसमें आपकी पहली प्रक्रिया है आपकी कताई, ठीक है। कौन सी प्रक्रिया? कताई की प्रक्रिया। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं स्पिनिंग, ठीक है। आपके रेशे को ऐठन दे करके, बट करके क्या बनाया जाता है? धागा बनाया जाता है, ठीक है। आप लोग अपने घर पे भी कपास का रेशा लीजिए और उसको ऐठन दे दे करके, खूब ऐठन दे दे करके क्या बनाइए, बाती बनाइए। और जब हम मशीन से वही ऐठन देते हैं तो वो एकदम एक पतला स्ट्रक्चर बन जाता है, जिसको हम धागे का नाम दे देते हैं। और इसी धागे से हम क्या बनाते हैं, इसी धागे से हम बनाते हैं अपना वस्त्र, ठीक है। और इसी वस्त्र से हम पहनने योग्य वस्त्र बनाते हैं। तो अब धागे से वस्त्र बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे? तो आप बताएँगे कि धागे से वस्त्र बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बुनाई की प्रक्रिया करते हैं, ठीक है। बुनाई की प्रक्रिया करते हैं। बुनाई की प्रक्रिया में क्या-क्या कर सकते हैं हम लोग? तो बुनाई की प्रक्रिया में हम लोग करते हैं वीविंग, ठीक है। क्या करते हैं? वीविंग करते हैं। वीविंग के अलावा नीटिंग करते हैं और क्रोशिया से भी तो हम लोग वस्त्र बनाते हैं। तो ये सारी किसके अंतर्गत आती है? बुनाई की। तो क्या एक प्रश्न यहाँ पे उठता है कि सिर्फ बुनाई से ही वस्त्र बनाया जा सकता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम लोग रेशे से भी वस्त्र बना सकते हैं, धागे से भी वस्त्र बना सकते हैं और बुनाई के द्वारा भी वस्त्र बना सकते हैं। तो भाई रेशे से कैसा वस्त्र बनाएँगे? तो रेशों को हम लोग जमा करके क्या बनाते हैं? नमदा बनाते हैं। क्या बनाते हैं हम लोग? नमदा। कालीन वगैरह आप लोग देखे होंगे तो वो किससे बनाई जाती है? ऊनी और सूती रेशों को क्या कर दिया जाता है? ताप और दाब की प्रक्रिया द्वारा उन्हें एकदम जमा देते हैं और ये वहाँ पे आपका क्या बनता है, किस चीज का निर्माण होता है? तो आप बताएँगे मैम नमदा का निर्माण होता है, फेल्टिंग कहते हैं जिसे, ठीक है। धागे से आप क्या करेंगे, तो आपको यहाँ पे बता दें कि दो प्रकार के धागे हम लोग इस्तेमाल करते हैं, दो तरीके से बुनाई में धागे इस्तेमाल करते हैं। एक आपका क्या होता है, एक आपका होता है वॉर्प और एक होता है वेफ्ट, ठीक है। ये आपका कौन सा है, ये है आपका वॉर्प और ये आपका वेफ्ट है। वॉर्प को बोलते हैं ताने का धागा, वेफ्ट को बोलते हैं बाने का धागा। ताने और बाने के धागे को आपस में गूंथ करके हम क्या बनाते हैं, ताने और बाने के धागे को आपस में गूंथ करके हम बनाते हैं वस्त्र, ठीक है। तो ये क्लियर है आपको। फाइबर क्या है, वस्त्र की सूक्ष्मतम इकाई। यार्न क्या है, कई प्रकार के धागे हो सकते हैं, जैसे आपके सूती धागे हैं, फैंसी धागे हैं, ये सब धागे हैं। और वस्त्र कैसे बन रहा है, वीविंग, नीटिंग, क्रोचिंग, इन सब की द्वारा आपका वस्त्र निर्माण होता है, ठीक है। इसके बाद आप लोग पढ़ेंगे टर्मिनोलॉजी। टर्मिनोलॉजी का मतलब क्या होता है, शब्दावलियां। जब आप वस्त्र विज्ञान की बात करते हैं तो इसमें जो कुछ शब्द है वो इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपका फाइबर है, ठीक है। फाइबर क्या होता है, यार्न क्या होता है, फैब्रिक क्या होता है, डाइंग क्या है, प्रिंटिंग क्या है, फिनिशिंग क्या है। जब तक आपको बेसिक ही नहीं पता होगा तो आप आगे कैसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना जरूरी है कि फाइबर होता क्या है, रेशा होता क्या है। तो मैंने आपको शुरू में बताया कि फाइबर क्या है, रेशा क्या है, ये आपके वस्त्र की सबसे सूक्ष्मतम इकाई है। इसके अलावा और हम किसे फाइबर कह सकते हैं, ऐसा रेशा जिससे हम क्या बना सके, धागे का निर्माण कर सके, वही आपका क्या कहलाता है, वो आपका फाइबर कहलाता है, रेशा कहलाता है, ठीक है। इसके अलावा इसका जो लेंथ टू विथ रेशियो है, ठीक है, लेंथ टू विथ रेशियो है वो कितना होना चाहिए, लेंथ टू विथ रेशियो इसका होना चाहिए हंड्रेड और वन, ठीक है। सौ अनुपाते एक होना चाहिए। सौ अनुपाते एक का मतलब क्या है कि जैसे ये आपका एक फाइबर है, ठीक है, ये क्या है आपका एक फाइबर है, तो इसकी जो लंबाई है, लेंथ मतलब लंबाई, तो इसकी जो लंबाई है वो कितनी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए हंड्रेड, और इसका जो विथ है, इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी रहे, एक। यानी कि आप किसी भी फाइबर को फाइबर नहीं कह सकते, आप उसे ही फाइबर कहेंगे जिससे आप क्या करें, जिससे आप धागे का निर्माण कर सके, ठीक है। अब मान लीजिए किसी कोई फाइबर है, उसकी चौड़ाई क्या है, उसकी चौड़ाई 80 है और उसकी लंबाई कितनी है, उसकी लंबाई टू फाइव टेन इस प्रकार से है, तो आप इसको फाइबर बोलेंगे तो आप कहेंगे नहीं मैम इसको हम फाइबर नहीं कह सकते, ठीक है। तो फाइबर क्या है, जिसकी आपकी लेंथ टू विथ रेशियो, यानी कि लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो कितना होना चाहिए, सौ अनुपाते एक का अनुपात होना चाहिए, ठीक है।
इसके बाद आपका आता है यार्न। धागा आपका क्या होता है? ठीक है? धागा आपका क्या होता है? तो धागे की बात करें अगर तो आपको पता है दो प्रकार के धागे होते हैं, ठीक है? एक आपका साधारण धागा होता है और एक फैंसी धागा होता है, ठीक है? एक धागा क्या होता है आपका? साधारण, और दूसरा जो होता है वो होता है फैंसी, ठीक है? साधारण धागे क्या होते हैं? साधारण धागे जो कि हमारे प्राकृतिक रेशों से बनाए जाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम साधारण धागे कहते हैं, ठीक है? इसमें आपके एक रेशीय धागे, द्विरेशीय धागे और बहुरेशीय धागे होते हैं। एक रेशीय धागे कैसे होते हैं? जिनमें आप एक ही प्रकार के धागों का इस्तेमाल करते हैं और एक ही बार उनको बटते हैं। बटने का मतलब ऐंठन देना, जैसे हम लोग आपको बताए ना कि कॉटन के रेशे को लेकर के उसे ऐंठ करके बट करके हम बाती बना रहे थे, उसी प्रकार से हम एक रेशे को लेकर के ऐंठन दे करके क्या बनाते हैं, जो फाइबर बनाते हैं, जो रेशा बनाते हैं, जो धागा बनाते हैं, वही हमारा क्या कहलाता है, साधारण धागा, ठीक है। नेक्स्ट जो हम बात कर रहे हैं उसमें हम क्या आ, क्या बताया आपको, द्विरेशीय, ठीक है। द्विरेशीय धागा क्या होता है? द्विरेशीय धागा मतलब कि दो रेशों को हम लेकर के बटते हैं और क्या बनाते हैं, और एक धागा बनाते हैं, यही आपका क्या कहलाता है, द्विरेशीय धागा। और जो तीसरा है मैंने आपको बताया, तीसरा मैंने आपको बताया बहुरेशीय धागा, ठीक है। बहुरेशीय धागा क्या होता है? जब हम द्विरेशीय धागों को, कई सारे द्विरेशीय धागों को आपस में बट करके एक धागा बनाते हैं तो वही आपका क्या कहलाता है, बहुरेशीय धागा कहलाता है, ठीक है। किस प्रकार बटेंगे ये आपको फिगर देख करके समझ में आ जाएगा, ठीक है। हमने क्या किया, हमने कई सारे देखिए रेशे लिए, उसको ऐंठन दे करके क्या किया, एक बना दिया। जैसे मोटी मोटी रस्सियां नहीं बनाते हैं उसी तरीके से। तो जो ये बहुरेशीय धागा होता है ये बहुत ही मजबूत होता है, ठीक। तो आपका बहुरेशीय धागा, द्विरेशीय धागा और एक रेशीय धागा। इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं फैब्रिक। फैब्रिक क्या होता है? फैब्रिक यानी कि वस्त्र, ठीक है। वस्त्र के अंतर्गत आप लोग क्या पढ़ेंगे कि वस्त्र कितने प्रकार के होते हैं, वस्त्रों को कैसे रंगा जाता है, वस्त्रों को कैसे उस पे छपाई की प्रक्रिया की जाती है, परंपरागत वस्त्र कौन से होते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आपको किसमें पढ़नी है, वस्त्र में पढ़नी है। साथ ही वस्त्र आपका निर्माण किस प्रकार से किया जाता है, वस्त्र निर्माण एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ते हैं, जिसके अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं वीविंग, ठीक है। क्या पढ़ते हैं, वीविंग, जिसको हमने क्या बो, बोला, बुनाई, ठीक है। इसके अलावा हम लोग पढ़ते हैं नीटिंग। तो ये सारी चीजें आपका किसमें आएंगी, ये आपको फैब्रिक के अंतर्गत पढ़ना है, ठीक है। फिर जो चौथी स्टेज है आपकी वो क्या होती है, वो है आपकी डाइंग, ठीक है, डाइंग। इसमें आपको क्या पढ़ना है? इसमें आपको पढ़ना है रंगाई की विधियाँ, ठीक है, रंगाई की विधियाँ। जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे फाइबर, ठीक है, यहाँ पे आपको बताया धागा, फिर बताया आपको वस्त्र। तो जो डाइंग है आपका, ठीक है, जो डाइंग है, जो रंगाई है, वो इन तीनों पर की जाती है। रेशों की रंगाई, धागे की रंगाई और वस्त्र की रंगाई, ठीक है। रेशों की रंगाई हम लोग पढ़ेंगे, धागे की कैसे रंगाई होती है, वस्त्र पर कैसे रंगाई होती है। अब वस्त्र पर हम लोग क्या पढ़ेंगे? वस्त्र पर हम लोग क्या करते हैं? टाई एंड डाई करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं? टाई एंड डाई करते हैं। इसके अलावा और क्या करते हैं? इसके अलावा हम लोग बाटिक करते हैं। तो ये सब भी आपको पढ़ना है, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद है आपका प्रिंटिंग। प्रिंटिंग में आपको क्या पढ़ना है कि छपाई क्या होती है, ठीक है, आपके वस्त्र के ऊपर जो छपाई की जाती है किस प्रकार से की जाती है, कौन-कौन से प्रकार की छपाई होती है, तो ये सभी आपको यहाँ पे पढ़ना है। छपाई के अंतर्गत आप लोग क्या क्या पढ़ेंगे, क्या क्या देखेंगे, ये आपको बता दे रहे हैं। तो छपाई में आप लोग दो प्रकार की छपाई पढ़ेंगे। पहला है प्रत्यक्ष और दूसरा है अवरोधक। प्रत्यक्ष छपाई, इसको हम लोग डायरेक्ट प्रिंटिंग भी बोलते हैं। अवरोधक छपाई, इसे हम रेजिस्ट प्रिंटिंग कहते हैं। प्रत्यक्ष छपाई के अंतर्गत आप लोग देखेंगे ब्लॉक प्रिंटिंग। कौन सी प्रिंटिंग? ब्लॉक प्रिंटिंग। इसमें लकड़ी के ठप्पे को लेते हैं, जैसे ये आपकी एक वुड है, इसके अंतर्गत हम कोई डिजाइन बना देंगे और ये उभरी हुई होती है, लकड़ी की सतह उसके ऊपर उभरी हुई डिजाइन, और इसी को कलर के ऊपर क्या करेंगे, डिप करेंगे और अपने वस्त्र के ऊपर चिपका देंगे, ठीक है। तो वस्त्र के ऊपर इसी को क्या करेंगे, कलर में डाल करके इसके ऊपर चिपका देंगे, तो कुछ ऐसा नमूना आपका बन जाता है। तो ये आपकी कौन सी छपाई है, ब्लॉक छपाई है। इसके अलावा स्टेंसिल है, स्क्रीन है, ये सब आप लोग कहाँ पढ़ेंगे, प्रत्यक्ष छपाई के अंतर्गत। मतलब जो छपाई सीधे आपके कपड़े के ऊपर की जाती है वही क्या कहलाती है, वही आपकी प्रत्यक्ष छपाई कहलाती है। सेकंड है आपकी अवरोधक छपाई, अर्थात ऐसी छपाई जहाँ पे अवरोध उत्पन्न हो। किस प्रकार से, जैसे कि आपका एक कपड़ा है, ठीक है, मान लीजिए आपने एक कपड़ा लिया, उसमें क्या लगा दिया, एक डिजाइन बनाया, पहले ये डिजाइन बना लिया, अब आपको यहाँ पे मोम लगाना है, ठीक है। दो प्रकार के मोम का इस्तेमाल हम यहाँ पे कर सकते हैं।
एक आपका पैराफिन मोम होता है और एक आपका वैक्स मोम, ठीक है? तो आपने एक वस्त्र लिया, उस पे क्या किया, डिज़ाइन बनाया। इसके बाद आपने क्या किया, यहाँ पे ये जो खाली एरिया दिख रहा है, यहाँ पे क्या कर दिया, मोम लगा दिया। और ये जो एरिया था इसे आपको रंगना था, तो आपने क्या किया, आपने इसको कलर में डाल दिया। तो जहाँ पे मोम लगा है क्या वहाँ पे रंग चढ़ेगा? नहीं। तो अवरोध कहाँ पे उत्पन्न हुआ? तो अवरोध जहाँ खाली जगह थी वहाँ पे उत्पन्न हुआ ना। मतलब आपको मोम कहाँ लगाना है, जहाँ पे आपको कलर नहीं चाहिए। तो अब बताइए इसे क्या कहते हैं? अभी मैंने आपको बताया था, ऐसी छपाई जहाँ पे आप अवरोधक पदार्थ लगा देते हैं उसे हम कौन सी छपाई कहते हैं? उसे हम रेजिस्ट प्रिंटिंग कहते हैं। और इसके अंतर्गत क्या आती है? इसके अंतर्गत आती है बाटिक, ठीक है। बाटिक में हम लोग मोम लगाते हैं ना, वही आती है। अच्छा, ये यहाँ से भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। इसके अलावा और कौन कौन सी होती है अवरोधक छपाई में? तो आप लोग देखे हैं टाई एंड डाई, अभी मैंने बताया था आपको टाई एंड डाई क्या करते हैं, उसमें वस्त्र लेते हैं, डिज़ाइन बनाते हैं, नमूना बनाते हैं। नमूना बनाने के बाद हम क्या करते हैं, गांठें बांधते हैं, ठीक है। गांठें बाँध करके हम क्या करते हैं, अपना वस्त्र तैयार करते हैं। सबसे पहले वस्त्र लिया, वस्त्र में नमूने बनाए, उसमें गांठें बांधी, फिर उसको कलर में डाल दिया। तो जहाँ गांठें बंधी हुई है वहाँ पे कलर आपका नहीं चढ़ता है और जो आपका संपूर्ण वस्त्र है वो रंग जाता है। यही आपका क्या कहलाता है, यही आपका टाई एंड डाई कहलाता है, जो कि किसके अंतर्गत आपको पढ़ना है, प्रिंटिंग के अंतर्गत, ठीक है। फिर नेक्स्ट है फिनिशिंग, परिसज्जा। परिसज्जा क्या होती है? तो आपको मैं बता दूँ, परिसज्जा आपका क्या है, ग्रे गुड्स। ग्रे गुड्स। अब ग्रे गुड्स क्या होता है? करघे पर से उतरा हुआ कपड़ा क्या कहलाता है, ग्रे गुड्स। ये क्वेश्चन आपका पूछा हुआ है कि करघे पर से उतरा हुआ कपड़ा क्या कहलाता है, ग्रे गुड्स। तो भाई हम तो फिनिशिंग की बात कर रहे थे और ग्रे गुड्स की पे कैसे पहुँच गए? तो ग्रे गुड्स ही आपका जो आपका करघे पर से उतरा हुआ कपड़ा है उसी पे क्या किया जाता है, फिनिशिंग की जाती है, यानी कि परिसज्जा किया जाता है। अब कौन कौन सी फिनिशिंग हम कर सकते हैं? जैसे कि आपका कॉटन का कपड़ा है, कॉटन के कपड़े के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, उसके ऊपर हम लोग मर्सराइजिंग करते हैं उसकी चमक को बढ़ाने के लिए, ब्लीचिंग करते हैं जिससे वो और अधिक सफेद हो सके, कैलेंडरिंग करते हैं, जिस कैलेंडरिंग में हम लोग क्या करते हैं, कपड़े को प्रेस करते हैं। कई सारे रोलर्स लगे होते हैं, ठीक है, कई सारे रोलर्स लगे होते हैं और इन्हीं के बीच से आपका कपड़ा होता हुआ जाता है। यहाँ पे इतना दबाव होता है, इतना प्रेशर होता है और साथ ही में ये इतने गर्म रोलर्स होते हैं कि ये क्या करते हैं, आपके वस्त्र में जो भी सिकुड़नपन होता है उसे दूर कर देते हैं, उसको प्रेस कर देते हैं। जैसे घर पे हम लोग अपने कपड़े को प्रेस करते हैं, ठीक उसी प्रकार से मशीनों से आपका कैलेंडरिंग किया जाता है, ठीक है। मर्सराइजिंग करते हैं हम अपने वस्त्रों पे और अधिक चमक को बढ़ाने के लिए, ठीक है, केमिकल का प्रयोग करते हैं वहाँ पे।
इसके अलावा हम लोग बीटिंग करते हैं, बड़े बड़े रोलर्स होते हैं और उन रोलर्स को अपने कपड़े के ऊपर क्या करते हैं, पीटते हैं, जिससे आपका जो कपड़ा है उसके ऊपर जो रोए वगैरह उठे हैं वो सब क्या हो जाए, दब जाए और आपका कपड़े की जो बुनाई है वो सघन हो जाए। तो ये सारी हम किसमें पढ़ेंगे, परिसज्जा के अंतर्गत पढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे रेशों का वर्गीकरण, ठीक है। रेशों का वर्गीकरण, तो जो आपका रेशा है ये मुख्यतः दो भागों में बटा है। कितनी भागों में? दो भागों में। एक आपका होता है प्राकृतिक रेशा और दूसरा होता है कृत्रिम रेशा। प्राकृतिक रेशा क्या होता है? ऐसा रेशा जो कि हमें प्रकृति से प्राप्त होता है वो क्या कहलाता है? प्राकृतिक रेशा, ठीक है। और कृत्रिम रेशा क्या होता है? ऐसा रेशा जो कि मानव द्वारा निर्मित किया जाता है किसी रसायन पदार्थ को मिला के या फिर किसी संश्लेषित पदार्थ में हम कॉटन का प्रयोग करके कुछ रेशे बनाते हैं, जैसे कि आपका रेयॉन। तो ये आपका क्या कहलाता है? ये आपका कहलाता है कृत्रिम रेशा, ठीक है। इसके अंतर्गत भी हम लोग तीन प्रकार के रेशे पढ़ेंगे। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के रेशे पढ़ेंगे। एक है आपका मानवकृत रेशा, दूसरा है आपका संश्लेषित रेशा और तीसरा है आपका विशिष्ट रेशा, ठीक है। तो सबसे पहले प्राकृतिक रेशे की हम लोग बात करते हैं। प्राकृतिक रेशे में हमको क्या पढ़ना है? प्राकृतिक रेशा यानी कि नेचुरल फाइबर, ऐसा रेशा जो कि हमें प्रकृति से प्राप्त हो जाता है वही क्या कहलाता है हमारा नेचुरल फाइबर, प्राकृतिक रेशा, ठीक है। तो इसमें पहला है हमारा वानस्पतिक, फिर है प्राणिज और उसके बाद है खनिज। तो वानस्पतिक रेशा क्या होता है? इसे हम बोलते हैं वेजिटेबल फाइबर, ठीक है। क्या बोलते हैं? वेजिटेबल फाइबर। ऐसा रेशा जो कि वनस्पतियों के माध्यम से हमें प्राप्त होता है वही क्या कहलाता है? वो हमारा वानस्पतिक रेशा कहलाता है। नेक्स्ट है आपका प्राणिज रेशा, इसको हम बोलते हैं एनिमल फाइबर, ठीक है, एनिमल फाइबर। तो एनिमल फाइबर क्या है? ऐसा रेशा जो कि हमें जानवरों से प्राप्त होता है, कीट पतंगों से प्राप्त होता है, वो क्या कहलाता है? हमारा प्राणिज रेशा कहलाता है। इसे हम जांतो रेशे के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है हमारा खनिज, इसे हम बोलते हैं मिनरल फाइबर, ठीक है। तो ऐसा रेशा जो कि खनिज से प्राप्त हो रहा है, ठीक है, खनन के द्वारा प्राप्त हो रहा है, वो हमारा क्या कहलाएगा? वो हमारा कहलाएगा खनिज रेशा। तो सबसे पहले हम लोग वानस्पतिक रेशे को जान ले कि भाई वानस्पतिक रेशों के अंतर्गत क्या क्या आता है।
और ये जो हमारा रेशों का वर्गीकरण है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका, इससे आपके बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है? चाहे आपका टीजीटी का एग्ज़ाम हो, चाहे PGT का एग्ज़ाम हो, नेट का हो, जीआईसी का हो, हर जगह आपका ये क्वेश्चन बनता है कि कौन कौन से रेशे वानस्पतिक रेशे कहलाते हैं, कौन से रेशे आपके प्राणिज हैं, कौन से खनिज हैं, ठीक है? यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम लोग वानस्पतिक रेशों के बारे में बात करेंगे। वानस्पतिक रेशा आपका क्या होता है, ठीक है? वानस्पतिक रेशा, वानस्पतिक रेशों को हम कितने भागों में बांटते हैं? वानस्पतिक रेशों को हम तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है? कितने भागों में? तीन भागों में। जो पहला है आपका वो क्या कहलाता है? पहला रेशा आपका कहलाता है कौन सा? बीज वाले रेशे, ठीक है? बीज वाले रेशे। जो दूसरा रेशा है आपका वो कौन सा है? तो वो है आपका तने वाले रेशे। और तीसरा है आपका पत्ती, ठीक है? पत्ती वाले रेशे। बीज वाले रेशे कौन से होते हैं? बीज वाले रेशे ऐसे रेशे जिनके अंतर्गत क्या पाया जाता है, जिसमें हम बीज देखते देखने को हमें मिलता है, वही हमारा क्या कहलाता है? बीज वाले रेशे, ठीक है? इसे हम लोग क्या कहते हैं और इसे हम लोग कहते हैं सीड फाइबर, ठीक है? क्या बोलते हैं? सीड फाइबर भी बोलते हैं। अब बीज वाले रेशे में आप लोग देख लीजिए कि क्या क्या आता है, फिर हम लोग देखेंगे तने वाले रेशे। अच्छा, तने वाले रेशे को हम क्या बोलते हैं? इसे हम लोग बोलते हैं बास्ट फाइबर, ठीक है? क्या बोलते हैं? बास्ट फाइबर। आप लोग दोनों नाम जानते चलिए कि इंग्लिश में किसे क्या कहते हैं और हिंदी में क्या कहते हैं, क्योंकि क्वेश्चन कभी-कभी इंग्लिश में का शब्द रहेगा और हिंदी में लिखा रहेगा, ठीक है? सीड लिखा रहेगा हिंदी में, तो फिर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पत्ती को क्या बोलेंगे? लीफ, ठीक है? तो सबसे पहले हम देखेंगे कि भाई बीज वाले रेशे कौन से होते हैं। तो बीज वाले रेशे के अंतर्गत हम लोग देखते हैं, पहला नाम आपका आता है विश्वविख्यात रेशा, कौन सा? कपास। और जो दूसरा है वो कौन सा है? वो है आपका कापोक, ठीक है? तो कपास आप लोग जानते हैं कपास क्या है? वस्त्रों का राजा, ठीक है? सबसे अच्छा वस्त्र आपका इसी से बनता है। तो कपास आपका क्या है? वस्त्रों का राजा है। तो कपास आपका दिखता कैसे है?
आप सभी इससे परिचित होंगे। ये आपके कपास का स्ट्रक्चर है, फूल है, और ये जो आप देख रहे हैं, ये ये एरिया आपका कौन सा है? ये आपके कपास का रेशा वाला एरिया है। आप लोग देखेंगे होंगे कपास का जो फूल होता है उसी में आपका रेशा क्या होता है, गुथा हुआ होता है। इसमें ये जो छोटे छोटे आप देख रहे हैं, ये क्या है, इसके बीज है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बिनौले बोलते हैं। ठीक है, तो ये कपास का फूल है और ये क्या है, ये रुई है, और इसी रुई में छोटे छोटे क्या होते हैं, बीज होते हैं। इसी रुई को निकाल करके हम ऐंठ करके क्या बनाते हैं, कपास का रेशा बनाते हैं, और उसके बाद हम इससे धागा बनाते हैं। धागे से हम क्या बनाते हैं, वस्त्र बनाते हैं। ठीक है, कापोक भी आपका कौन सा फाइबर है, तो आप बताएँगे कि कापोक कौन सा फाइबर है, ये भी आपका बीज वाला रेशा कहलाता है। ठीक है, इसके बाद हम लोग देखेंगे कि तने वाले रेशे कौन-कौन से हैं। तो तने वाले रेशे में, तने वाले रेशे में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लिनन की। ठीक है, इसके अलावा और कौन सा है, जूट है, फिर है रेमी, फिर आपका सन, फिर है आपका कोयार, और नेक्स्ट है आपका मनीला। ठीक है, तो ये जो आपके रेशे हैं, अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, पूछ लेगा कि लिनन कौन सा रेश, लिनन कहाँ से प्राप्त होता है। ठीक है, लिनन कहाँ से प्राप्त होता है, तो आप लोग देखें लिनन कहाँ से प्राप्त होता है, फटाफट आंसर दे देंगे किससे, तने से। ठीक है, इसके अलावा पूछा जाता है कि जूट कैसा रेशा है, तो जूट आपका किस तरह दिखाई देता है, ये आपका सुनहरे रंग का दिखाई देता है, तो इसको हम लोग स्वर्णिम रेशा बोलते हैं। ठीक है, तो लिनन है, जूट है, रेमी है, सन है, कोयार है, मनीला है, ये सब आपके कौन से रेशे हैं, तो आप बताएँगे ये सब हमारे तने से प्राप्त होने वाले रेशे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका, पूछा जाता है कि तने से प्राप्त होने वाले रेशों के नाम बताइए, या फिर रेशा दे दे के पूछ लेगा कि ये रेशा आपका कहाँ से प्राप्त होता है, इसलिए हमें ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, और फिर तीसरा है आपका पत्ती वाले रेशे। तो पत्ती वाले रेशे कौन से होते हैं, इसमें आपके तीन रेशे आते हैं। पहला है आपका पीना, ये आपके अनानास की पत्तियों से प्राप्त होता है। दूसरा है आपका सीसल और तीसरा है अबाका। ठीक है, तीसरा कौन सा रेशा है? तो आप बताएँगे तीसरा है अबाका। तो ये थे आपके वानस्पतिक रेशे, ठीक है। वानस्पतिक रेशे में हमने देखा बीज वाले, तने वाले और पत्ती वाले। इसको हम इस प्रकार से भी समझ सकते हैं, ठीक है। ये आपके किस चीज का स्ट्रक्चर है भाई? ये है आपका पेड़, ठीक है। क्या है ये? पेड़ है। तो पेड़ में कुछ फल लगे होंगे, ठीक है, कुछ फूल लगे होंगे, कुछ पत्तियाँ बनी हुई हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि हमारे ये जो पेड़ है, ठीक है, यही तो है आपका वनस्पति, यहाँ से कैसे रेशे प्राप्त हो रहे हैं ये आप देखेंगे। तो ये जो एरिया आपको दिख रहा है ना, ये कौन सा एरिया है बताइए? ये है आपका तने वाला। कौन सा? तने वाला। तना यानी कि क्या? बास्ट। तो यहाँ से जो रेशे प्राप्त होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं तने से प्राप्त होने वाले रेशे। अब ये जो पत्तियाँ आपको दिख रही हैं, इनसे जो रेशे प्राप्त होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? पत्तियों से प्राप्त होने वाले रेशे। अब आप सोचेंगे कि हमने तो तीन ही चीज पढ़ा कि तना, पत्ती और बीज, तो ये फल कहाँ से आ गया? तो आप अभी देखे थे कोयार, ठीक है, कोयार देखे थे। तो ये जो आपका कोयार है इसे ही हम क्या बोलते हैं? इसे हम बोलते हैं फ्रूट फाइबर। कौन सा फाइबर? फ्रूट फाइबर, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपका पूछा गया है कि फ्रूट फाइबर कौन सा होता है, तो आप बताएँगे कि कोयार। अच्छा, ये एक एक्सपेंशन, ये आपका अपवादित है थोड़ा सा, क्योंकि कोयार आपका तने में भी मिल जाता है और आपका फ्रूट फाइबर भी कहलाता है, ठीक है। तो तने से प्राप्त होने वाले रेशे कौन कौन से? लिनन, जूट, रेमी, सन, कोयार और मनीला। पत्ती वाले पीना, सीसल और अबाका। और जो बीज वाले रेशे होते हैं, कौन से बीज वाले रेशे होते हैं वो कौन से हैं? तो उसके दो नाम है, मैंने आपको बताया कौन से, कपास और कापो, ठीक है। तो ये तो था आपका वानस्पतिक रेशा, ठीक है। ये क्या था आपका वानस्पतिक रेशा। तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे वानस्पतिक, प्राणिज और खनिज। तो अब प्राणिज रेशे की बात करेंगे, ऐसे रेशे जो कि जानवरों से प्राप्त होते हैं। कौन से जानवर? यहाँ पे देखिए प्राणिज रेशा, ठीक है, प्राणिज्य रेशा और किस नाम से जानते हैं भाई इसको? तो हम जानते हैं इसको जानतो रेशे के नाम से, ठीक है, जानतो रेशा, इंग्लिश में बोलते हैं इसको एनिमल फाइबर। कोई भी नाम लिखा रहे आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, सारे नाम आप लोग जानते रहिए, ठीक है। तो इसके अंतर्गत कितने फाइबर आते हैं तो आप बताएँगे भाई, इसके अंतर्गत दो मुख्यतः रेशे आते हैं, कौन कौन से? एक है आपका रेशम और दूसरा है आपका ऊन, ठीक है। रेशम क्या है? रेशम को वस्त्रों की रानी भी कहा जाता है, ठीक है। इसका उद्भव कहाँ से हुआ था? चीन से हुआ था। चीन की महारानी थी, वो बाग में टहल रही थी और उन्हें अचानक से एक वस्तु दिखाई दी, कुछ इस प्रकार की, ठीक है, कुछ इस प्रकार की उन्हें वस्तु दिखाई दी और उन्हें ये बड़ा आकर्षित लगा, अपनी ओर खींच रहा था, तो इसे उन्होंने उठाया और चाय पी रही थी उसी में डाल दिया। फिर उन्हें कुछ सुनहरा रंग सा प्राप्त हुआ, एक रेशा प्राप्त हुआ जो कि उन्हें बहुत ही अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने इसका क्या किया, इसका उन्होंने क्या, इसे इकट्ठा करना शुरू किया। जहां भी वो इसे देखती थी इकट्ठा कर लेती थी और इससे उन्होंने क्या बनाया, इससे उन्होंने राजा के लिए वस्त्र बनाए जो कि राजा को बहुत अच्छा लगने लगा। तो हमारा जो रेशम है, ठीक है, जो रेशम है इसका उद्भव कहाँ से हुआ? चीन से हुआ, ठीक है। इसके बाद हम लोग जानते हैं रेशम हमें किससे प्राप्त होता है, किससे प्राप्त होता है रेशम? रेशम के कीट से प्राप्त होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं सिल्क वॉर्म, ठीक है। क्या बोलते हैं? सिल्क वॉर्म बोलते हैं। कौन सा सिल्क वॉर्म भाई, कौन सा रेशम का कीड़ा? तो आप लोग नाम बताएंगे, ये भी पूछा पूछा गया है आपसे कि रेशम के कीड़े का नाम बताइए, तो आप लोग बताएंगे बॉम्बेक्स मोरी, ठीक है, बॉम्बेक्स मोरी, ठीक। तो ये था आपका रेशम का कीड़ा। इसके अलावा रेशम पालन को हम क्या कहते हैं, इसे बोलते हैं सेरीकल्चर। सेरीकल्चर मतलब रेशम पालन, ठीक है। इसका जो स्टेज होता है, फोर स्टेजेस इसकी होती हैं। सबसे पहले होता है आपका अंडा, इस पहले अंडा होता है, फिर क्या होता है, अंडा, फिर होता है आपका लार्वा, फिर होता है आपका प्यूपा, और फिर बनता है आपका कीड़ा, ठीक है। तो ये चार स्टेजेस इसकी होती हैं, अंडा, लार्वा, प्यूपा और कीड़ा। लास्ट में आपका कीड़ा बन जाता है। तो ये जो आपका प्यूपा है, ठीक है, क्या है? प्यूपा है। इसी प्यूपा को हम लोग क्या बोलते हैं? कोकून बोलते हैं, जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है। और जो इसका ये कीड़ा था ना, ये कीड़ा क्या करता है, इस कीड़े के नाक के पास दो छिद्र होते हैं, जिनसे क्या निकलता रहता है, जिनसे लार निकलता रहता है। और उसी लार को ये क्या करते हैं, अपने पूरे शरीर पे लपेटना शुरू कर देते हैं। और जब ये पूरी तरह से इसको क्या कर लेते हैं, लपेट लेते हैं, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं कोकून, ठीक है। क्या बोलते हैं इसे हम? कोकून। यहाँ से आपके बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि रेशम पालन को क्या कहते हैं, रेशम का कीड़ा क्या है, ठीक है। इसका स्टेज भी पूछा जाता है कि अंडा, लार्वा, प्यूपा, कीड़ा, ये स्टेज आपका पूछ लेता है। तो ये जो आप कोकून देख रहे हैं ना, इसी कोकून को हम क्या करते हैं, गर्म पानी में डाल देते हैं, जिसके इस, जिससे इसके अंदर जो कीड़ा होता है वो क्या हो जाता है, मर जाता है। और ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है, ये आपका रेशा है। और इसी रेशे से हम क्या बनाते हैं, इसी रेशे से हम सिल्क फाइबर का निर्माण करते हैं। इसी से हम धागे बनाते हैं, फाइबर को ऐंठ करके, ऐंठन दे करके, कताई करके, बटाई करके हम क्या बनाते हैं, धागे बनाते हैं और उससे हम सुंदर सुंदर वस्त्र का निर्माण करते हैं। तो ये था आपका सिल्क फाइबर। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं ऊन की। क्या बोलते हैं इसको, वूल, ठीक है। किससे प्राप्त होता है, तो बता दीजिए भाई किससे प्राप्त होता है ये आपका? तो ये आपका प्राप्त होता है किससे, भेड़ से, ठीक है, भेड़ से प्राप्त होता है, ऊंट से प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये मेरिनो जाति की जो भेड़ होती है उससे जो हमें ऊन की प्राप्ति होती है वो सर्वश्रेष्ठ किस्म की होती है। तो ये था आपका प्राणिज रेशा। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि खनिज रेशा कौन सा होता है। तीन मैंने आपको बताया ना, प्राकृतिक रेशे में हमें कितना पढ़ना है, तीन पढ़ना है। वानस्पतिक आपने देख लिया, प्राणिज देख लिया, अब खनिज रेशा देखेंगे। खनिज रेशा क्या होता है, ठीक है, खनिज रेशा क्या होता है, तो ऐसा फाइबर जो कि कहाँ से प्राप्त होता है, खनिज से प्राप्त होता है, खनन के द्वारा प्राप्त होता है। क्या क्या आता है इसके अंतर्गत, तो आप लोग बताएंगे कि इसके अंतर्गत क्या आता है। इसके अंतर्गत लगभग तीन रेशे आते हैं। कौन कौन से? सोना, चांदी और तीसरा है आपका एस्बेस्टस।
ठीक है, सोना, चांदी और एस्बेस्टस, ये तीन प्रकार के आपको इसके अंतर्गत देखने को मिल जाएगा। अब सोना क्या है, सोने से कैसे हम वस्त्र बनाएँगे? आप तो जानते होंगे कि भाई सोने की अंगूठी हम लोग पहनते हैं, सोने के चैन पहनते हैं, अब सोने से वस्त्र का निर्माण कैसे होने लगेगा? तो सोना जो है वो किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है? तो सोने की पतली पतली तार बनाते हैं हम लोग, सोने के पतले पतले ऐसे तार बनाते हैं और इसी तार से क्या करते हैं, कढ़ाई का कार्य करते हैं। जो आपके बनारसी साड़ियाँ होती हैं उसके ऊपर सोने और चांदी से ही तार, सोने और चांदी के तारों से कढ़ाइयाँ करके ही हम उसे और सुंदर और आकर्षित बनाते हैं। इसके अलावा आपके ब्रोकेट के वस्त्र होते हैं जिन पर हम सोने चांदी के तारों से कढ़ाइयाँ करते हैं, ठीक है। तो सोने के, सोने का क्या बनाते हैं हम लोग, तार बनाते हैं और उन्हीं से वस्त्र बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी बनारसी साड़ियों के ऊपर ये किया जाता है, ठीक है, बनारसी साड़ियाँ और ब्रोकेड, ठीक है, बनारसी साड़ियाँ और ब्रोकेड। इसी प्रकार आप चांदी का भी देख लीजिए, चांदी का क्या करेंगे, चांदी के भी हम क्या बनाएँगे, तार बनाएँगे और उसी तार से क्या करेंगे, कढ़ाई का कार्य करते हैं। तो सोने से भी हमने अपना वस्त्र बना लिया, चांदी से बना लिया। अब ये एस्बेस्टस कौन है? तो एस्बेस्टस जो आपका पदार्थ है, इससे भी आपका पहले इससे रेशे बनाते हैं, ठीक है, इससे रेशे बनाते हैं और इससे जो वस्त्र निर्माण होता है वो आपका अग्नि अवरोधक होता है। क्या होता है? अग्नि अवरोधक होता है। तो जो फायर ब्रिगेड के लोग वस्त्र पहनते हैं वो क्या होता है, पूर्ण पूरी तरह से अज्वलनशील होता है, उसमें आग नहीं लगती है, ठीक है, आग नहीं लगती है। इसीलिए आपका जो एस्बेस्टस का रेशा है ये कहाँ प्रयोग किया जाता है, ये आपका ऐसी जगह पर प्रयोग किया जाता है जहाँ पे आपको आग वाले काम करने हो, ठीक है, ज्वलनशील, ज्वलनशील जैसे कि कोई लैब है वहाँ पे काम करना हो तो वहाँ पे हम कौन से रेशे से वस्त्र बनाएँगे, वहाँ से हम एस्बेस्टस के रेशे से वस्त्र का निर्माण करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि हमारा जो रेशा होता है, ठीक है, इसमें हम लोग देख लिए कि लंबाई के आधार पे हमने देखा रेशा, उसके बाद स्रोत के आधार पर देख लिया। तो अब पहला हम लोग देख लिए लंबाई के आधार पर और स्रोत के आधार पर, लेकिन लंबाई के आधार पे और भी प्रकार है। पहला है आपका स्टेपल फाइबर और दूसरा है आपका फिलामेंट फाइबर, ठीक है। स्टेपल फाइबर और फिलामेंट फाइबर लंबाई के आधार पर ये वर्गीकृत किया गया है। इसे बोलते हैं छोटे रेशे और इसको बोलते हैं लंबे रेशे।
ठीक है, इसका मापन किसमें करते हैं? तो इसका मापन हम लोग करते हैं इंचेस में। और इसका मापन किसमें करते हैं? इसको हम मीटर में नापते हैं। ठीक है, किसमें मापते हैं? इसे हम मीटर में मापते हैं। तो जो आपका लंबाई के आधार पर फाइबर है, ये दो प्रकार से होता है। एक होता है स्टेपल फाइबर, दूसरा होता है फिलामेंट फाइबर। स्टेपल आपका छोटे रेशे कहलाते हैं, फिलामेंट आपके लंबे रेशे कहलाते हैं। इसे किसमें मापते हैं? इसे हम इंचेस में नापते हैं और इसे किसमें मापते हैं? मीटर में नापते हैं। साथ ही साथ आपको ये बता दें कि जो आपका फिलामेंट फाइबर होता है, इसकी जो लंबाई होती है वो कैसी होती है? वो होती है आपकी अनिश्चित। ठीक है, कैसी होती है? अनिश्चित होती है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इसकी लंबाई अनिश्चित कैसे होती है, तो जैसे मैंने आपको बताया था कृत्रिम रेशा, ठीक है, संश्लेषित रेशा, रासायनिक रेशा, तो इसका जो फाइबर है, इसकी जो लंबाई है, इसे हम अपने अनुसार रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं। ठीक है, कैसे? जैसे ये आपका फिलामेंट फाइबर है, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कौन सा हम रेयॉन को ले लेते हैं। ठीक है, हमने रेयॉन का निर्माण करना है तो क्या करेंगे हम यहाँ पे कॉटन के लिंटर्स, किसका? कॉटन लिंटर्स, कॉटन लिंटर्स मतलब आपके सूती छो, के छोटे छोटे टुकड़े, सूत के छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं उनका प्रयोग करेंगे और साथ में आपका कुछ केमिकल का आ, को मिला करके हम क्या बनाते हैं? रेयॉन बनाते हैं। ठीक है, कॉटन लिंटर्स और आपका केमिकल। तो हमने क्या बनाया? एक घोल बनाया, किसका? कॉटन लिंटर्स और केमिकल को मिला करके एक घोल बनाया। अब इसे हम क्या करेंगे? इसे हम स्पिनरेट में डालेंगे। ठीक है, तो ये है आपका घोल और इसे हमने किसमें डाला? इसे हमने डाला स्पिनरेट के छिद्र में। और यहाँ पे जब हम डालते हैं तो हमें क्या मिलता है? तो हमें अलग अलग प्रकार के रेशे मिलते हैं। ठीक है, अगर हमें मोटा रखना है अपना ये स्पिनरेट का छिद्र तो आपको मोटे फाइबर मिलेंगे, अगर हमें पतला रखना है तो हमें पतले फाइबर मिलते हैं। ठीक है, तो ये क्या है? आपका घोल है और ये आपका स्पिनरेट का छिद्र है। ये क्या है? इसकी प्लेट है और इसमें आप लोग छेद देख रहे होंगे, तो ये छेद हम लोग क्या करते हैं? खुद डिसाइड करते हैं। अब यहाँ पे आपको जितना लंबा अपना फाइबर रखना है, ये उतना लंबा हो सकता है या नहीं हो सकता है? इसीलिए हमने क्या कहा कि जो आपके फिलामेंट फाइबर है उनकी लंबाई क्या होती है? अनिश्चित होती है। लेकिन फिर आप ये भी सोचेंगे कि मैंने कहा मीटर में नापते हैं, तो किसे नापते हैं हम मीटर में? मीटर में हम लोग नापते हैं किसे? आपके।
रेशम को, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपका फिलामेंट फाइबर के अंतर्गत दो तरीके के रेशे आते हैं। एक आपका संश्लेषित रेशा आता है, ठीक है, कौन सा? संश्लेषित रेशा। जितने भी मानव निर्मित फाइबर हैं, जितने भी मैन मेड फाइबर हैं, वो कहाँ बिलोंग करते हैं? वो आपके फिलामेंट फाइबर के अंतर्गत आते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी लंबाई जो होती है वो क्या होती है? अनिश्चित होती है। लेकिन रेशम आपका एक इकलौता ऐसा रेशा है जो कि कहाँ आता है? फिलामेंट में, क्योंकि इसकी लंबाई जो होती है वो लगभग तीन लाख तीस हजार, ठीक है, तीन लाख तीस हजार अनुपाते एक का रेशियो इसकी लंबाई रखती है, ठीक है। इस वजह से रेशम आपका इकलौता ऐसा फाइबर है जिसे हम कहाँ रखते हैं? जिसे हम फिलामेंट फाइबर के अंतर्गत रखते हैं। अब जो आपका स्टेपल फाइबर है उसके अंतर्गत कौन आया? जब मैंने आपको बता दिया कि फिलामेंट के अंतर्गत संश्लेषित आया, रासायनिक आया, कृत्रिम आया, साथ में आपका रेशम आया, तो जो भी फाइबर आपके बच गए, कौन से बचे? अब ये सोचिए आप, नेचुरल, ठीक है, कौन से? नेचुरल, यानी कि आपके प्राकृतिक रेशे। सभी प्राकृतिक रेशे आपके कहाँ आते हैं? तो आप बताएँगे कि मैम सभी प्राकृतिक रेशे स्टेपल फाइबर के अंतर्गत आते हैं। और यहाँ से भी आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि आपका एक रेशा दे दिया, जैसे मान लीजिए कपास दे दिया, ठीक है, कपास दे दिया और आपसे पूछ लिया कि ये कौन सा फाइबर है, स्टेपल फाइबर है या फिलामेंट फाइबर है या इनमें से कोई नहीं, तो आप क्या बताएँगे कि कपास आपका कौन सा फाइबर है, स्टेपल फाइबर है। जैसे कि आपका लिनन पूछ लिया कि लिनन कौन सा फाइबर है, तो आप बताएँगे कि लिनन हमारा नेचुरल फाइबर है, साथ में स्टेपल फाइबर है और ये वानस्पतिक के तने वाले जगत से लिया गया है, ठीक है। तो ये क्लियर है आपको। हमारे रेशे जो थे वो दो प्रकार से बटे थे, एक लंबाई के आधार पर और दूसरा स्रोत के आधार पर। लंबाई के आधार पर दो, स्टेपल और फिलामेंट, और स्रोत के आधार पर तीन। कौन कौन से? एक आपके प्राकृतिक रेशे, कृत्रिम रेशे और विशिष्ट रेशे। प्राकृतिक रेशे में आपने तीन प्रकार, प्रकार देखा, एक है आपका वानस्पतिक, प्राणिज और खनिज। वानस्पतिक रेशे को हमने कितने भागों में बांटा? तीन भागों में बांटा। कौन कौन सा? बीज वाले रेशे, तने वाले रेशे और पत्ती वाले रेशे। बीज वाले रेशे के अंतर्गत हम देखते हैं कपास और कापोक को। तने वाले रेशे के अंतर्गत हम देखते हैं रेमी, लिनन, जूट, सन, कोयार और मनीला। इसके अलावा हम लोग पत्ती वाले में देखते हैं पीना, सीसल और अबाका, ठीक है। तो ये था आपका फाइबर रेशो का वर्गीकरण। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो आपका फिलामेंट फाइबर है, ठीक है, जो आपका फिलामेंट फाइबर है उसमें एक स्टेज और आती है, कौन सी? फिलामेंट टो की, ठीक है, फिलामेंट टो की। अब फिलामेंट टो क्या होता है? तो फिलामेंट टो जो आपके रेशे हैं ना, जैसे मान लीजिए ये किस चीज, कौन सा रेशा है, ये आपका है रेशम का। अब आप लोग जानते हैं कि रेशम कैसा फाइबर है? रेशम फिलामेंट का फाइबर है, ठीक है? तो फिलामेंट टो की बात कर रहे हैं तो जब इसी रेशम के रेशम के रेशे को हम क्या कर देते हैं? कई भागों में बांट देते हैं, ठीक है? कई भागों में बांट देते हैं जिनकी लंबाई मिनिमम कितनी रखेंगे? एक से पाँच इंच, ठीक है? एक से पाँच इंच, यानी कि ये जो लंबाई आपको दिख रही है, ये कितनी होनी चाहिए? ये आपकी एक से पाँच इंच की होनी चाहिए। इसे ही हम क्या कहते हैं? फिलामेंटो। यानी कि हम आप आप एक रेशा ले लीजिए, उसे कई भागों में काट दीजिए। एक रेशा मतलब कौन सा? जो भी आपके फिलामेंट के अंतर्गत आता है, चाहे आप रेयॉन का ले लीजिए, नायलॉन का ले लीजिए, पॉलिस्टर ले लीजिए, एक्रिलिक ले लीजिए, ये सभी आपके किसके अंतर्गत आते हैं? फिलामेंट फाइबर के अंतर्गत आते हैं। क्यों? क्योंकि इसे मानव निर्मित रेशा भी हम कहते हैं, ठीक है? तो ये आप रेशम का फाइबर लिए, इसको कई भागों में काट दिए। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि इसका यूज़ क्या है? तो ऐसे बहुत से वस्त्र हैं जिसमें हम स्टेपल रूप में वस्त्रों का प्रयोग करते हैं, ठीक है? स्टेपल फाइबर का प्रयोग करते हैं। तो स्टेपल फाइबर ही हम बना रहे हैं ना, जब छोटे छोटे भाग में तोड़ रहे हैं तो क्या बन रहा है? स्टेपल ही तो बन रहा है, छोटे रेशे ही तो बन रहे हैं। यानी लंबे रेशे को क्या कर देना? छोटा कर देना, ठीक है? लंबे रेशे को छोटा कर देना, यही आपका क्या कहलाता है? यही आपका फिलामेंट टो कहलाता है, ठीक है? इसके बाद हम लोग बात करेंगे रेयॉन की, ठीक है? किस चीज़ की? रेयॉन की। रेयॉन क्या होता है? रेयॉन को हम बोलते हैं regenerated fibre. Regenerated fibre, regenerated fibre मतलब क्या होता है? तो आप लोग बताएँगे। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि पुनर्निर्मित रेशा कौन सा है, तो आप बताएँगे पुनर्निर्मित रेशा कौन सा है, तो आप लोग बताएँगे पुनर्निर्मित रेशा है रेयॉन, ठीक है? रेयॉन कई प्रकार के होते हैं। एक है आपका विस्कस रेयॉन, दूसरा है आपका नाइट्रोसेल्यूलोजिक रेयॉन और तीसरा है आपका कुप्रामोनियम रेयॉन, ठीक है? तो ये तीन प्रकार के हैं आपके, कौन कौन सा? विस्कस रेयॉन, नाइट्रोसेल्यूलोजिक रेयॉन और कुप्रामोनियम रेयॉन। ये रेयॉन के प्रकार है। इन इन प्रकार के आपके रेयॉन का निर्माण किया जाता है इन इन विधियों से, ठीक है? तो ये है आपका रेयॉन, इसे बोलते हैं पुनर्निर्मित रेशा। ये भी आपका क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है? तो एक बार फिर से देख लीजिए कि आज हमने क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने देखा कि आपका टीजीटी और PGT का सिलेबस क्या है, जिसमें मैंने आपको बताया आपके टीजीटी और PGT के लगभग 70 परसेंट चीज़ें आपस में मिली हुई हैं। जैसे आपका गृह प्रबंध देख लीजिए, स्वास्थ्य है, बाल विकास, शिशु विकास, वस्त्र परिधान, प्रसार शिक्षा। सिर्फ़ आप यहाँ पे आहार एवं पोषण विज्ञान पढ़ते हैं और यहाँ पे आप शरीर क्रिया विज्ञान पढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद आपने क्या देखा, इसके बाद आपने देखा कि आपका जो टेक्सटाइल है, ठीक है, जो आपका टेक्सटाइल है वो कहाँ से लिया गया है, वो जो शब्द है वो कहाँ से आपका बना हुआ है और उसका अर्थ क्या होता है। इसके बाद आपने देखा कि हमारा जो फाइबर यानी कि वस्त्र की जो सबसे सूक्ष्मतम इकाई है वो क्या है, उससे धागे का निर्माण कैसे हो रहा है और वस्त्र निर्माण कैसे होता है, ठीक है। फिर हम लोग इतिहास पे गए कि इतिहास कैसा होता है वस्त्र वस्त्र का। तो हम लोग देखे कि आदिमानव के अंदर सुरक्षा की भावना आई जिससे उन्होंने वस्त्रों का निर्माण प्रारंभ किया, ठीक है। सबसे पहले कौन कौन सी सुरक्षा देखे हम लोग, मौसम की और जानवरों की। इसके बाद हमने देखा कि इसकी पाँच अवस्थाएँ होती हैं, नग्न अवस्था, शिकार की, कृषि की, सामाजिक और आधुनिक, ठीक है। फिर हमने देखा कि इसके कुछ सिद्धांत भी हैं। कौन कौन से सिद्धांत, लज्जाशील सिद्धांत, अलज्जाशील सिद्धांत, सुरक्षा और सजावट। इसके बाद आपने देखा कि रेशों का वर्गीकरण कौन कौन सा, लंबाई के आधार पर और स्रोत के आधार पर। लंबाई के आधार पे आपने देखा कि एक आपका जो लम, होता है स्टेपल फाइबर और एक होता है फिलामेंट फाइबर। जैसे छोटे रेशे क्या कहलाएँगे आपके, स्टेपल कहलाएँगे, और लंबे रेशे जो होंगे वो क्या कहलाएँगे, वो आपके कहलाएँगे फिलामेंट फाइबर, ठीक है। इसके बाद आपने देखा स्रोत के आधार पर, स्रोत के आधार पर आपने देखा कि तीन भागों में बांटे गए थे, एक आपका प्राकृतिक है, कृत्रिम है, विशिष्ट है, ठीक है। प्राकृतिक में आपने देखा कि इसे भी हमने तीन भागों में बांटे थे। तो ये आपका था, था आज का, ये आपने देखा वानस्पतिक, प्राणिज, खनिज, और इसमें आपने देखा था मानवकृत, संश्लेषित और विशिष्ट, ठीक है। तो ये आपका क्या था, ये आपका था वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत जो चीजें हमें पढ़नी है, क्लासिफिकेशन ऑफ फाइबर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर था। तो इसमें अभी हम लोग ये जो अभी छोटी-छोटी चीजें पढ़ रहे हैं कि कॉटन, लिनन, ये सब पूरा एक चैप्टर है आपका, इसको हम लोग डिटेल में भी आगे डिस्कस करेंगे। अभी मैंने मोटा-मोटा आपको ये बता दिया कि आपको किसके अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो धैर्य बनाए रखिए और सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। कुछ लाइनें हैं आप लोगों के लिए, जैसे जितना कठिन संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। यानी कि अगर आप लोग अभी से परिश्रम करना शुरू कर देते हैं तो आपकी जो जीत है वो एकदम निश्चित हो जाएगी, ठीक है। Thank you.